हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है जी आप लोगों के? आई होप सो सब बढ़िया होंगे। Consignment का टॉपिक हमने लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था, उसी को ही आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। आई होप आपने लास्ट क्लास का जितना भी कराया हुआ है उसको रिवाइज किया होगा, क्योंकि अगर आपने रिवाइज नहीं किया तो आज वाली क्लास आपके लिए वेस्ट है। आज वाली क्लास में हम लास्ट क्लास की चीजों को रिलेट करते हुए चलेंगे। तो अगर आपने लास्ट क्लास को रिवाइज नहीं किया तो पहले जाइए लास्ट क्लास को रिवाइज करिए अच्छे से, उसके बाद आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं। ठीक है जी। अब लास्ट क्लास में हमने एक बेसिक कंसेप्ट डिस्कस किया था Consignment का, और हम Valuation of Stock तक पहुँच चुके थे। अभी मैंने आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं कराया सच, सिर्फ एक दो एक दो एग्जांपल लेके मैंने आपको कंसेप्ट समझाया था। क्वेश्चंस अब हम स्टार्ट करना शुरू करेंगे। आज हमारा एक लास्ट कंसेप्ट है, उसको हम डिस्कस करके फिर हम इसके सारे मिक्स क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि इसमें ना क्वेश्चंस कंसेप्ट वाइज नहीं है, मिक्स क्वेश्चंस है। तो सारे कंसेप्ट पहले मैं आपको समझाऊँगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस पर आ सकते हैं। Valuation of Stock, अब इसी चीज को ही हम आगे बढ़ाएँगे, इसमें एक एडजस्टमेंट जोड़ के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, that is treatment of normal loss and abnormal loss. ठीक है जी, आइए स्टार्ट करते हैं। तो ये सब हमने लास्ट क्लास में किया था डिस्कस। हाँ जी, ये हमने Valuation of Loss तक कर लिया था। तो अब आप हेडिंग डालिए नेक्स्ट कंसेप्ट। आई थिंक हम कंसेप्ट के कुछ नाम दे रहे हैं ये नहीं, एक बार चेक कर लेता हूं मैं। कंसेप्ट के कुछ नंबर नहीं जी, तो कंसेप्ट के कोई नंबर नहीं है। तो हेडिंग डालिए next concept, that is treatment, treatment of normal oblique abnormal loss and valuation of consignment stock. ठीक है जी, Abnormal loss और normal loss का treatment और उसी के साथ ही consignment stock की वैल्यूएशन। देखिए जी, सबसे पहले लिखिए normal loss क्या होता है। What do you mean by normal loss? लिखो, it is an unavoidable loss that cannot be prevented in the normal course. It occurs due to natural causes such as evaporation, nature of goods, weather conditions, etc. हाँ जी, normal loss, जैसे कि नाम बता रहा है कि सर नॉर्मल मतलब यूजुअल है, होगा ही होगा। normal loss क्या होता है? normal loss मतलब वो नुकसान जो कि नेचुरल है, जो कि होगा ही होगा, जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, जिसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, प्रिवेंट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, एक जगह से दूसरी जगह तक क्रूड ऑयल जा रहा है, क्रूड ऑयल समझ तो कच्चा तेल, क्रूड ऑयल जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह तक। फॉर एग्जाम्पल दिल्ली से साउथ इंडिया में क्रूड ऑयल की सप्लाई हो रही है। अब वेदर कंडीशंस, भाई कई जगह पर गर्मी होती है, कई जगह पर ठंड होती है, जैसे साउथ में ठंड होती है और नॉर्थ इंडिया में थोड़ा, अ, साउथ इंडिया में सॉरी गर्मी होती है और नॉर्थ इंडिया में थोड़ा मौसम ठंडा रहता है। तो वेदर कंडीशंस की वजह से क्रूड ऑयल क्या होता है जी, थोड़ा सा इवेपोरेट हो जाता है, उड़ जाता है। क्या उस चीज को हम कंट्रोल कर सकते हैं? आंसर is no. भैया वेदर पे किसी का जोर थोड़ी ना है, वो तो अनकंट्रोलेबल सी चीज है, तो वो क्या कहलाएगी, हमारी normal loss कहलाती है। दूसरा एग्जांपल, फॉर एग्जांपल <clears throat> apples की, एप्पल्स की फार्मिंग होती है कश्मीर साइड में, ठीक है, कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश वगैरह में। एप्पल्स ऊपर वाली साइड से मतलब कश्मीर से चले और ऑल ओवर इंडिया डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है एप्पल्स को भी, दिल्ली में भी, हरियाणा में भी, यूपी में भी, नॉर्थ ईस्टर्न साइड पे भी, गुजरात में भी, साउथ में भी, मतलब हर जगह एप्पल क्या हो रहे हैं जी, ट्रांसफर करे जा रहे हैं। अब एप्पल मंगवा रही है अलग-अलग कंपनीज और ड्यू टू वेदर कंडीशंस कुछ एप्पल क्या हो जाते हैं जी, खराब हो जाते हैं, लेकिन वो खराब सब कंपनीज के होते हैं, सिर्फ किसी पर्टिकुलर एक कंपनी का नहीं हो रहा, वो सब कंपनीज के खराब हो रहे हैं because of the weather condition, जिसमें किसी का जोर नहीं है। That is known as normal loss. अब बताइए, क्या normal loss हमारी नेग्लिजेंस की वजह से होता है? क्या normal loss हमारी नेग्लिजेंस की वजह से होता है? Answer is no. Normal loss हमारी नेग्लिजेंस की वजह से नहीं है, इसी वजह से normal loss को मैं अपना एक्सपेंस, अपनी कॉस्ट नहीं मान सकता, क्योंकि मेरी गलती थोड़ी ना है। तो बात आएगी सर ये normal loss को फिर कवर कैसे किया जाएगा? normal loss को कवर किया जाता है थ्रू कस्टमर ओनली, कस्टमर से कवर किया जाएगा। कैसे कस्टमर से कवर किया जाएगा? By increasing the price per unit, price per unit को बढ़ाकर। एक छोटा सा एग्जांपल देखता हूं। फॉर एग्जांपल 1000 केजी मटेरियल की वैल्यू थी दस हजार रुपए। एक जगह से दूसरी जगह पर चले, एक जगह से दूसरी जगह पर चले, लेकिन पहुँचते पहुँचते क्या हुआ जी, 50 केजी मटेरियल क्या हुआ, लॉस हो गया, जो कि नॉर्मल नेचर का है। तो पहुँचा कितना, 950 केजी। 950 केजी की कॉस्टिंग है, कॉस्टिंग तो सर दस हजार ही है, कॉस्टिंग थोड़ी ना कम होगी, कॉस्टिंग तो दस हजार ही है। अब मुझे बताइए यहाँ पर एक केजी की कॉस्ट क्या बन रही थी, एक केजी की बन रही थी दस हजार डिवाइडेड बाय वन थाउजेंड, ये बन रही थी दस रुपए। लेकिन अब क्या हो जाएगी, अब cost per unit will increase, अब हो जाएगी दस हजार divided by nine fifty, now it will be ten point five. तो सेलिंग प्राइस 10.5 के हिसाब से ही डिसाइड किया जाएगा। मान लो हम 10% का प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो प्रॉफिट हम इसमें 10% जोड़ देंगे। अगर लॉस नहीं होता तो हम इसमें जोड़ते, अगर लॉस नहीं होता तो हम इसमें जोड़ते 10%, लेकिन लॉस होने की वजह से जो कि normal loss normal nature का है, तो हमने क्या करा जी, प्रॉफिट साढ़े दस रुपए में जोड़ दिया। इसी वजह से हमने क्या करा, हमें इस normal loss का बर्डन जो था वो ट्रांसफर कर दिया टू द कस्टमर ओनली। अब ये मत बोलना sir this is unfair, this is totally fair, क्योंकि हर कोई इंडस्ट्री में, जितनी भी इंडस्ट्री में जितनी भी फर्म्स हैं, हर कोई ऐसा काम कर रहा है, तो ये अनफेयर प्रैक्टिस नहीं होती है। ठीक है जी, this is your normal loss. अगला लिखिए abnormal loss. Abnormal loss, it is a loss due to carelessness, natural calamity which does not occur regularly is abnormal loss. Example, goods destroyed by fire. अब बात आती है सर ये Abnormal loss क्या है? Abnormal loss का मतलब हुआ जो हमारी नेग्लिजेंस की वजह से होता है। अब बात आती है सर हमारी नेग्लिजेंस की वजह से क्या, हमारी पैकिंग ठीक तरीके से नहीं थी, हमारी पैकिंग ठीक तरीके से नहीं थी, हमने गुड्स को ठीक तरीके से लोड नहीं करवाया, हमने उसको ठीक तरीके से पैक नहीं किया, जिस वजह से वो टूट गए, खराब हो गए, गिर गए। अब देखो ट्रक चल रहा है, रास्ते में भी गड्ढे भी बहुत सारे आएँगे, अगर हम अपने गुड्स को ठीक तरीके से पैक नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली वो टूट जाएँगे, तो वो Abnormal loss है। अब ये मत बोलना सर गड्ढे तो हमारी कंट्रोल में नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि गड्ढे आपकी कंट्रोल में, मैं ये कह रहा हूं कि आपने पैकिंग ठीक से नहीं करी तो वो Abnormal loss है।
अब जैसे इसमें यहां पर लिखा है कि कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये नेचुरल कैलेमिटी हमने लिखा है तो नेचुरल कैलेमिटी तो हमारे कंट्रोल में नहीं है। ठीक है, आपके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि भाई हमारे एरिया में वेदर कंडीशंस खराब हैं तो हमें गुड्स को ठीक से पैक करना चाहिए था जो कि हमने नहीं किया, तो वो Abnormal loss है, वो आपकी गलती की वजह से है। सर फायर से नुकसान हो जाना, फायर हमारे हाथ में थोड़ी ना है भैया, फायर लग गई है तो इसका मतलब आपकी सिक्योरिटी इतनी अच्छी नहीं थी, आपने ज्यादा प्रिकॉशंस लेके नहीं चली तभी तो आग लग गई, तो वो क्या कहलाएगा, Abnormal loss कहलाएगा। क्योंकि Abnormal loss हमारी नेग्लिजेंस की वजह से होता है, हमारी गलती की वजह से होता है, तो हम इसका बर्डन कस्टमर पर पास ऑन नहीं कर सकते, वो हमारा ही नुकसान बनता है, वो हमारा ही क्या बनता है जी, नुकसान बन के चलता है, और उसको हम अपने पीएनएल अकाउंट में डेबिट कर देते हैं एज लॉस। ठीक है जी। अब accounting एंट्रीज किस तरीके से पास होगी, देखो जी सर, एबनो-, सर normal loss की कोई भी accounting एंट्रीज पास नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि हम इसको अपना लॉस रिकॉग्नाइज ही नहीं करते, इसका हम बर्डन ट्रांसफर कर देते हैं टू the customer. लेकिन Abnormal loss को हम अपना लॉस रिकॉग्नाइज करते हैं, इसलिए इसकी हमें accounting भी करके चलनी पड़ती है। अब देखो इंश्योरेंस भी, इंश्योरेंस भी हमेशा Abnormal loss का ही होता है। अब अगर इंश्योरेंस कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, क्या इंश्योरेंस कंपनी कभी भी normal loss का इंश्योरेंस करेगी? Answer is no. जब normal loss आप लोगों के हाथ में नहीं है तो इंश्योरेंस कंपनी उसका कैसे इंश्योरेंस कर सकती है, वो उनके भी हाथ में नहीं है। हाँ, अगर Abnormal loss हुआ है तो उसका जनरली सब क्या कराते हैं जी, इंश्योरेंस कराकर चलते हैं। तो अगर मान लो हमारे गुड्स इंश्योर्ड नहीं थे, if not insured, if not insured, तो एंट्री क्या बनेगी? एंट्री will be, बताओ। अच्छा एक काम करते हैं, पहले हम डालते हैं लॉस की एंट्री। लॉस की एंट्री क्या रहेगी? देखो जब लॉस हुआ तो लॉस की एंट्री बनेगी abnormal loss debit to consignment. देखो अगर हम consignment चैप्टर नहीं कर रहे होते तो मैं यहां पर क्या लिखता, मैं यहां पर ट्रेडिंग अकाउंट लिखता, क्योंकि मेरे गुड्स कम हो रहे हैं। लेकिन अब ये consignment का टॉपिक है तो मैं consignment वर्ड यूज करूंगा, to consignment. Next entry, if goods are not insured, अगर गुड्स का इंश्योरेंस नहीं था, अगर गुड्स का इंश्योरेंस नहीं था तो क्या होगा? तो next entry will be, next entry will be, ये सारा का सारा लॉस किसमें ट्रांसफर हो जाएगा जी, पीएनएल में ट्रांसफर हो जाएगा, PNL account debit to abnormal loss. ठीक है जी। नेक्स्ट, If goods are insured, अगर गुड्स का इंश्योरेंस हो रखा है, इफ गुड्स आर इंश्योर्ड, तब क्या होगा? तब देखो इंश्योरेंस कंपनी हमें कुछ क्लेम देगी तो हम पहले वो क्लेम अपने लॉस में से सेट ऑफ कर देंगे। हम पहले वो क्लेम क्या करेंगे, अपने लॉस में से सेट ऑफ कर देंगे। दैट इज अगर हमें क्लेम मिला नहीं है, मतलब इंश्योरेंस कंपनी ने एडमिट कर लिया तो हम इंश्योरेंस कंपनी को अपना डेटर बना लेंगे। That is insurance company debit, अगर मिल गया तो bank account debit to abnormal loss, मतलब हमने Abnormal loss में से अपने क्लेम को कर दिया सेट ऑफ। और फिर जो नेट लॉस था, फिर जो नेट लॉस था उसको हमने क्या करा जी, ट्रांसफर कर दिया किसमें, उसको हमने ट्रांसफर कर दिया अपने पीएनएल अकाउंट में, that is PNL account debit to abnormal loss. बताइए जी, क्लियर है जी? अब एक चीज ध्यान रखना, चलो पहले ये देखो, हाँ जी ये एंट्रीज देखो पहले, Abnormal loss की एंट्रीज क्लियर होती है। पहली एंट्री क्या है, Abnormal loss टू consignment. ये वाली एंट्री हमने किस लिए करी, ये वाली एंट्री हमने इसलिए करी टू रिप्रेजेंट, ये वाली जो एंट्री थी, ये वाली एंट्री हमने इसलिए करी to represent that goods are lost, goods loss करने की एंट्री थी। ये वाली एंट्री हमने किस लिए करी, ये वाली एंट्री थी if not insured, not insured तो पूरा का पूरा पीएनएल में चला जाएगा लॉस। अगर गुड्स का इंश्योरेंस हो रहा है तो पहले इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस क्लेम से लॉस को सेट ऑफ किया जाएगा और फिर जो नेट फिगर थी, नेट फिगर को हम क्या करेंगे, पीएनएल में ट्रांसफर कर देंगे। आपके चैप्टर के लिए, आपके चैप्टर के लिए जो रेलेवेंट एंट्री है, आपके चैप्टर के लिए रेलेवेंट एंट्री है सर दिस वन, सिर्फ यही रेलेवेंट एंट्री है। ये वाली एंट्री आपको करने को नहीं मिलेगी, ये तीन एंट्री आपको नहीं करने को मिलेंगी, ठीक है। तो यही आपके लिए रेलेवेंट एंट्री है, this is only your relevant entry, ठीक है जी। अब, अब लिखिए नोट। अब ये नोट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। Note, first point, loss will be valued at the place of its incidence. ये ध्यान रखना है आपको कि sir loss will be valued at the place of its incidence, मतलब Abnormal loss, देखो वैल्यूएशन हमें Abnormal loss की करनी है, normal loss की तो वैल्यूएशन नहीं करनी। Abnormal loss की वैल्यूएशन हमेशा जिस प्लेस पर लॉस हुआ है, जहां पर लॉस हुआ है, वहीं पर ही उसकी वैल्यू करी जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के तौर पे लॉस इन ट्रांजिट, अगर रास्ते में लॉस हो गया, अगर लॉस इन ट्रांजिट हुआ तो वैल्यू कैसे करोगे? पहले तो आप देखोगे purchase cost, purchase cost of goods lost, ये ले लिया आपने, इसमें ऐड कर दोगे व्हाट, इसमें क्या ऐड करोगे, इसमें सारे के सारे कंसाइनर के एक्सपेंस, कंसाइनर के जनरली डायरेक्ट ही होते हैं, तो consigners expense on goods loss. Sir transit में हुआ है, ट्रांजिट मतलब रास्ते में हुआ है, तो कंसाइनी के पास तो पहुँचा ही नहीं, कंसाइनी के पास तो पहुँचा ही नहीं, तो कंसाइनी के खर्चे ऐड नहीं होंगे। हाँ, अगर मान लो, अगर मान लो लॉस होता एट कंसाइनीज गोडाउन, लॉस होता है एट कंसाइनी गोडाउन। अब ये मत बोलना सर कंसाइनी के गोडाउन में है तो कंसाइनी की जिम्मेदारी नहीं जी, जिसकी ओनरशिप उसी की लॉस की जिम्मेदारी। तो ओनरशिप किसकी है, कंसाइनर की, तो कंसाइनर की जिम्मेदारी। तो अगर कंसाइनी के गोडाउन पे होता है तो परचेज कॉस्ट आती। मैं काम करता हूं, ये दोनों चीजें तो आती, तो मैं इसको एरो कर देता हूं यहां पर, ये दोनों तो आती ही आती, this two figure will come. बस इसमें क्या ऐड हो जाता है, इसमें ऐड हो जाता है consignee's direct expense on goods loss. अब कंसाइनी के लोकेशन पे तो कंसाइनी ने भी कुछ ना कुछ उस पर डायरेक्ट नेचर के खर्चे करे होंगे, तो वो भी इसमें क्या हो जाएँगे, वो भी इसमें ऐड हो जाएँगे। ठीक है जी, तो ये आपका पहला नोट हो गया क्या, कि आपको हमेशा, आपको हमेशा ये जरूर ध्यान रखना है कि भाई लॉस कहाँ पर हुआ है। सबसे पहले आपका दिमाग यही चलना चाहिए, सर लॉस का प्लेस ऑफ इंसिडेंस क्या है, लॉस का प्लेस ऑफ इंसिडेंस कहाँ है, कहाँ पर नुकसान हुआ है। ठीक है जी, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, पॉइंट नंबर टू। ये वाला पॉइंट मैं आपको पहले लिखवा भी चुका हूँ, लेकिन फिर भी लिखते हैं। Consignee will incur, consignee will incur the expense on the quantity of goods received by him. Obviously sir, ये वाला पॉइंट हमने लास्ट क्लास में भी देख ही लिया था कि कंसाइनर, कंसाइनी जो खर्चे इनकर करता है वो उन्हीं गुड्स के ऊपर करेगा जो उसे रिसीव हुए हैं। मैंने अपने यहाँ से हजार कैलकुलेटर भेजे, हम कैलकुलेटर से ही डील कर रहे थे, मैंने अपने यहाँ से हजार कैलकुलेटर भेजे, लेकिन आपको 950 कैलकुलेटर रिसीव हुए हैं, तो आप जो खर्चे करोगे वो तो 950 कैलकुलेटर के हिसाब से करोगे, हजार पे थोड़ी ना कर दोगे। तो consignee will incur the expenses on the quantity of goods received by him. Third point, Whenever goods are, ये वाला पॉइंट भी हम लिख चुके हैं, व्हेनेवर गुड्स आर सेंट, ये मैं दोबारा से लिख रहा हूं, आपके रिवाइज ही हो जाएंगे। Whenever goods are sent at invoice price, तो बताइए क्या बताया था मैंने, valuation of stock, valuation of stock will be done at IP and stock reserve will be eliminated, stock reserve will be eliminated from किसमें से, फ्रॉम किसमें से, परचेज कॉस्ट, क्योंकि लोड किसमें जुड़ा होता है, लोड सिर्फ और सिर्फ परचेज कॉस्ट में ही जुड़ा होता है। तो परचेज कॉस्ट से आप क्या करेंगे जी, स्टॉक रिजर्व हटा देंगे। लेकिन अब ये एक एडिशनल पॉइंट लिख रहा हूं, abnormal loss, abnormal loss will always be valued at cost. Abnormal loss will always be valued at cost, चाहे वो आईपी पे भेजे गए हो चाहे वो कॉस्ट पे भेजे गए हो, लेकिन Abnormal loss, Abnormal loss की वैल्यूएशन किस पे होगी, हमेशा ही आपकी कॉस्ट पर ही होगी। ये ध्यान रखना है आपको कि Abnormal loss में कोई भी स्टॉक रिजर्व नहीं होता, कोई भी लोड नहीं होता, उसकी वैल्यूएशन हमेशा कॉस्ट पर ही होती है। तो आपको कॉस्ट निकाल के Abnormal loss की वैल्यूएशन करके चलना है। Point number 4, in the consignment account, in the consignment account full value of abnormal loss will be credited. Sir ये क्या पॉइंट हो? देखो जी, consignment अकाउंट में पूरी की पूरी वैल्यू क्रेडिट होगी। देखो किस तरीके से हम यहां पर consignment अकाउंट बनाएंगे और consignment अकाउंट में हम लिखेंगे हम बाय Abnormal loss. हमेशा पूरी की पूरी, मतलब जितने रुपए का लॉस हुआ है, चाहे इंश्योरेंस क्लेम मिला हो या ना मिला हो, आपको हमेशा पूरी वैल्यू को क्रेडिट करके चलना है। इसका रीजन है, देखो ये वाली एंट्री, ये वाली एंट्री क्या थी, ये वाली एंट्री बता क्या रही है, ये वाली एंट्री बता रही है Abnormal loss टू consignment. भैया जितना लॉस हुआ है वो सारा का सारा ही तो हमने क्रेडिट कर दिया consignment अकाउंट में। अगर क्लेम मिलता है, अगर क्लेम मिलता है तो वो क्लेम एडजस्ट होता है Abnormal loss अकाउंट से और बैलेंस लॉस हमारा पीएनएल अकाउंट में जाता है। किसमें जाता है? पीएनएल अकाउंट में, जो कि हमें consignment के चैप्टर में बनाना है ही नहीं। तो हमेशा हमें फुल वैल्यू ऑफ लॉस को क्रेडिट करना पड़ेगा इन द consignment अकाउंट। अब आपको बुक्स में क्या मिलेगा, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, ध्यान रखना। आपको कई बार बुक्स में यहां पर मिलेगा नेट ऑफ क्लेम, यहां पर मिलेगा नेट ऑफ क्लेम, और आपको यहां पर अलग से दे रखा होगा क्या, इंश्योरेंस क्लेम, आपको अलग से दे रखा होगा इंश्योरेंस क्लेम, ठीक है। अब इन दोनों को ऐड करोगे बात तो वही होगी ना सर, पूरी की पूरी वैल्यू को क्रेडिट कर दिया उसने consignment अकाउंट में, लेकिन आपको कई बार बुक्स में ऐसी भी एंट्री देखने को मिल सकती है, लेकिन आपको ये प्रैक्टिस को फॉलो नहीं करना है, आपको ये वाली प्रैक्टिस को फॉलो करना है। रीजन बीइंग कि sir this is technically wrong, ये मुझे टेक्निकली ठीक नहीं लगती चीज, तो मेरे हिसाब से आपको ये वाली चीज को फॉलो करके नहीं चलना चाहिए। You have to credit full value of abnormal loss in the consignment account only, ठीक है जी। तो ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको Abnormal loss और वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक के टाइम पे ध्यान रखने पड़ेंगे। सर क्या वैल्यूएशन स्टॉक में चेंज आएगा? देखिए सर वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक में कोई चेंज नहीं आएगा, सिर्फ क्वांटिटी का आपको ध्यान रखना है, सिर्फ क्वांटिटी का अपने को ध्यान रखना है कि कंसाइनी कितने पे खर्चे इनकर करेगा, वो चीज आपको ध्यान में रख के चलनी है। तो अब मैं आपको इसका एक एग्जाम्पल लिखवाता हूं, ठीक है। इसको नोट नहीं किया तो उसको नोट कर लो, और फिर इसका देखते हैं एग्जाम्पल। एग्जाम्पल लिखिए जी, एग्जाम्पल लिखो, X consigned, X consigned to Y 400 tins of oil, one tin contains 10 kgs of oil, to X consigned to Y 400 tins of 1 kg, 10 kgs of oil, costing, costing rupees 50 per kg, ठीक है जी। X is the consignor and Y is the consignee. X ने Y को 400 tins of oil, 400 tins, और एक टिन में 10 किलो ऑयल आता है, तो कितने केजीज ऑयल हो गया, 4000 केजी ऑयल ट्रांसफर किया एट अ कॉस्ट ऑफ 50 पर केजी, ठीक है जी। X paid, X मतलब consignor, consignor paid rupees 16,000 for Forwarding charges, forwarding charges मतलब ट्रांसपोर्टेशन एक तरीके से, फॉरवर्डिंग चार्जेस एंड रुपीज मतलब गुड्स को क्लियर कराना, तो ये डायरेक्ट नेचर के हो गए, एंड रुपीज 24,000 फॉर फ्रेट, ठीक है जी, 24,000 का फ्रेट है। तो देखो जनरली कंसाइनर के तो सारे एक्सपेंस डायरेक्ट ही होते हैं, तो और ये वैसे भी नेचर क्या है इनका, डायरेक्ट है। डायरेक्ट मतलब रेकरिंग या नॉन रेकरिंग, डायरेक्ट मतलब नॉन रेकरिंग एक्सपेंस जो कि रिपीट नहीं होंगे, एक ही बार होते हैं, ठीक है। तो आपको एग्जाम में कई बार रेकरिंग नॉन रेकरिंग टर्म भी मिल सकती है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि डायरेक्ट मतलब नॉन रेकरिंग। उसके बाद लिखो 10 tins of oil were totally damaged during transit, ठीक है जी। दस केजी, दस टिन, सॉरी, दस टिन, दस टिन मतलब हो गया हंड्रेड केजी, हंड्रेड केजी ऑयल क्या हो गया जी, पूरा का पूरा ट्रांजिट में, रास्ते में डैमेज हो गया। ओके, वाई टुक, वाई मतलब consignee took delivery of the oil and sent an account sales. Account sales क्या होता है जी? अकाउंट सेल वो डॉक्यूमेंट था जिसमें सेल्स रिपोर्ट करी जाती थी, कंसाइनी सेंड करता था कंसाइनर को, जिसमें सेल्स का रिपोर्टिंग होती थी। Account sale showing that 300 tins were sold for 2,40,000, ठीक है जी। The expenses, the expenses incurred by them, by them मतलब Y, were custom duty and clearing charges. देखो जी, custom duty and clearing charges ये भी नॉन रेकरिंग नेचर के खर्चे होते हैं क्योंकि ये रिपीट नहीं होते, एक ही बार होते हैं, तो ये कंसाइनी के डायरेक्ट एक्सपेंस है, ये ध्यान रखना। This is the direct expenses of consignee, कितना, 14320। And selling expense, selling expense are non recurring है, ये इनडायरेक्ट नेचर के होते हैं। सेलिंग एक्सपेंस कितने हैं, this is rupees 4000। Okay, they were entitled to a commission, they were entitled to a commission of 5% on sales. ठीक है जी, 5% on sales. Y also reported, Y also reported that 20 kgs were lost due to leakage, which was considered to be normal. ठीक है जी, 20 केजी का और नुकसान हुआ जिसको नॉर्मल माना जाए। Show the necessary ledger accounts in the books of, in the books of consignor कर लेते हैं, in the books of X। ठीक है जी, कंसाइनर के बुक्स में आपको अकाउंट बनाने हैं। कंसाइनर के बुक्स में कौन कौन से अकाउंट बनते हैं जी? Consignment account, consignee account and goods sent on consignment account. ठीक है जी, ये आपका क्वेश्चन। चलिए जी, अब मैं इसके आपको फोटो बनाता हूं, इसका फोटो मतलब डायग्राम बना के दिखाता हूं कि क्या इसकी सिचुएशन है। देखो जी, ये पर्सन है mister X, this is mister X. Mister X ने ये जो ट्रक बना दिया मैंने यहां पर, ये ट्रक, ठीक है जी, ये ट्रक, मिस्टर एक्स ने ट्रक में कितने गुड्स को लोड कराया? इसने यहां पर ट्रक में लोड कराया जी 4000 केजी गुड्स को। ठीक है, 4000 किलो को लोड कराया और उसने क्या क्या पे किया? उसने कुछ फॉरवर्डिंग चार्जेस पे करे, कितने के? उसने फॉरवर्डिंग चार्जेस पे करे थे, तो देख लेता हूं सिक्सटीन थाउजेंड के, एंड उसने फ्रेट पे किया था, फ्रेट पे किया था 24,000 का। दोनों ही डायरेक्ट नेचर के एक्सपेंस है। ठीक है जी, ये रास्ता है जी, यहां पर रास्ते में गुड्स चलते चले गए, चलते चले गए, चलते चले गए, और यहां पर ये खड़ा मिस्टर वाई, ये मिस्टर वाई है, यहां पर गुड्स को अनलोड कराया जा रहा है। ठीक है, गुड्स को अनलोड कराया जा रहा है। अब मुझे बताइए रास्ते में ही कितने गुड्स का नुकसान हो गया था? रास्ते में ही वो कह रहा था कि <clears throat> टेन टिन्स, टेन टिन्स मतलब हंड्रेड केजीज क्या हो गए थे, लॉस्ट हो गए थे। हंड्रेड केजीज क्या हो गए थे, लॉस्ट हो गए थे। क्या मानू, नॉर्मल मानू कि एबनॉर्मल मानू? Answer is this is your abnormal. अब बात आती है सर कहां लिखा है एबनॉर्मल? देखो जी कहां लिखा है का मतलब क्या है, अगर आप लास्ट वाली लाइन पढ़ोगे तो उसने नॉर्मल के बारे में लिख दिया कि भैया जो बीस केजी का नुकसान था वो तो नॉर्मल नेचर का था, तो ऑब्वियसली दूसरा नुकसान एबनॉर्मल का ही होगा। और आपको ये एक एग्जम्पशन लेनी भी पड़ेगी, अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो आप हमेशा लॉस को Abnormal loss ही मानोगे। तो मैं इसको ना लिखवा देता हूं, इस पॉइंट को थोड़ा सा इसको नीचे किस करना पड़ेगा, चलो मैं थोड़ा सा मैनेज करना यहाँ पर काम करता हूँ, इसको रब करता हूँ, इसको रब कर देता हूँ मैं अकाउंट को। Whenever question is silent, assume loss to be, loss to be abnormal in nature. ठीक है जी। अब, अब ये सौ केजी तो हो गया सर एबनॉर्मल। अब हुआ क्या, अब मुझे ये बताओ वाई ने, वाई ने कितने गुड्स को अनलोड कराया यहां पर, वाई ने कितने गुड्स को अनलोड कराया सर? चार हजार चले थे, सौ केजी का नुकसान हो गया तो उसके पास तो थर्टी नाइन हंड्रेड केजी ही पहुंचे। बिल्कुल ठीक सर, थर्टी नाइन हंड्रेड केजी ही पहुंचे। और जो वो पेमेंट कर रहा है custom duty and clearing charges की, वो कितनी कर रहा है? वो कर रहा है वन फोर थ्री टू जीरो। मुझे बताओ वन फोर थ्री टू जीरो कितने गुड्स के ऊपर है? क्या पूरे चार हजार पे करी है या थर्टी नाइन हंड्रेड पे करी है? आंसर इज थर्टी नाइन हंड्रेड पे। कंसाइनी तो उतने ही गुड्स पे पेमेंट करेगा ना जितने उसे रिसीव होंगे। ठीक है जी। कुछ इसके सेलिंग एक्सपेंसेस भी थे। सेलिंग एक्सपेंसेस कितने थे? ये थे चार हजार रुपए के। ओके, और क्या क्या था? और कमीशन क्या रहा था? Commission is five percent on sales. Sales कितने की हुई है? अच्छा सेल्स हुई कितनी है? सेल हुआ है जी थ्री हंड्रेड टिन्स। थ्री हंड्रेड टिन्स का मतलब हो गया थ्री थाउजेंड केजी, वो है हुआ है दो लाख चालीस हजार का। ओके, और एक वो कह रहा था normal loss. Normal loss कितना है जी? normal loss हुआ है आपका ट्वेंटी केजी का। और ये normal loss कहां पर हुआ है? ये normal loss हुआ है कंसाइनी के प्लेस पर। normal loss हुआ है कंसाइनी के प्लेस पे। अब मुझे ये बताओ सर चार हजार केजी का ब्रेकअप बता सकते हो? चार हजार केजी का ब्रेकअप कैसे कैसे? देखो जी, पहला सौ केजी तो Abnormal loss, ओके। उसके बाद बीस केजीज, बीस केजीज क्या हुआ? बीस केजीज normal loss, तीन हजार केजीज सोल्ड, तो स्टॉक में कितना बचा? स्टॉक में कितना बचेगा बताइए जी? चार हजार में से स्टॉक में कितना बचेगा? स्टॉक में बचेगा आपका तीन हजार, चार हजार माइनस सौ माइनस बीस माइनस तीन हजार, एट एटी केजीज, आठ सौ अस्सी kilo, eight eighty KGs, this is your stock. ठीक है जी, ये एक पिक्चर थी जो आपको हर क्वेश्चन में मदद करेगी। आपको ऐसी अगर आप रफली पिक्चर बना लोगे तो आपको क्वेश्चन लगेगा बहुत आसान। इसको एक बार ड्रॉ कर लो, फिर हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। ये ध्यान रखना है आपको, Abnormal loss कहां पर हुआ है, इंसिडेंस Abnormal loss हुआ है कंसाइनर के प्लेस पे, तो Abnormal loss की वैल्यूएशन करते समय, अच्छा ट्रांजिट में हुआ है तो ट्रांजिट में भी मतलब कंसाइनी के पास नहीं पहुंचा, तो Abnormal loss की वैल्यूएशन करते समय सिर्फ कंसाइनर तक के ही खर्चे ऐड होंगे, मतलब जो प्लेस ऑफ इंसिडेंस होता है वहीं तक के खर्चे ऐड हो जाते हैं। ठीक है जी, आइए Consignment अकाउंट, कंसाइनी का नाम था वाई, तो वाई इज अकाउंट, और एक बना लो गुड्स सेंट ऑन Consignment, इसको बाद में बना लेंगे गुड्स सेंट ऑन Consignment, पहले ये दोनों बना लेते हैं, Consignment अकाउंट एंड वाई का अकाउंट। अच्छा इसमें मजे की बात क्या है सर, इसमें मजे की बात है हमारे पास आईपी नहीं है, तो एक हमारा काम बच गया कि आईपी नहीं है। बेसिकली मैंने ये लॉस की वैल्यूएशन के लिए क्वेश्चन निकाला है एग्जांपल, तो इसमें आपको आईपी मैंने नहीं दिया। आईपी होगी तो आप अकॉर्डिंगली कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। आइए जी, सबसे पहले to goods sent on consignment कितना भेजा था, गुड्स सेंट ऑन Consignment कितने भेजे थे उसने, चार हजार केजी भेजा था, चार हजार केजी भेजा था at the rate of fifty पर KG, at the rate of fifty पर केजी, तो कितना हो गया चार हजार इंटू पचास, ये हो गया आपका टू लैक्स, दो लाख। उसके बाद आगे बता, लिख करते चलिए खुद ही। <clears throat> खर्चे, खर्चे to bank, to bank account, consignor के खर्चे बताओ। कंसाइनर का एक था फॉरवर्डिंग का एक्सपेंस, फॉरवर्डिंग, और एक फ्रेट। फॉरवर्डिंग कितना था सोलह हजार, और फ्रेट कितना था ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ठीक है जी। कंसाइनी के खर्चे टू वाई, वाई के एक उसने ड्यूटी पे करी थी, एक उसके सेलिंग एक्सपेंस थे और एक उसकी कमीशन बनती है। ठीक है जी, ड्यूटी कितनी थी? ड्यूटी थी 14320, सेलिंग एक्सपेंस है 4000 के, और कमीशन कितनी बनती है? कमीशन इज, कमीशन का क्या रेट था? 5% ऑन सेल्स, 5% ऑफ 2,40,000, commission is 5% of 240, दो चालीस का 5%, 12,000, 12,000। ओके जी, ये कमीशन आ गया मेरे पास। बाय वाइज अकाउंट सेल्स कितनी सेल्स? 2,40,000। ओके, बाय Abnormal loss, कितना लॉस हुआ जी? Abnormal loss कितना? अच्छा ये सेल कितनी थी? ये सेल थी 3000 केजी की। Abnormal loss कितना था? Abnormal loss था हमारा 100 केजी का। कैसे वैल्यू करेंगे? वर्किंग नोट से। By normal loss, normal loss कितना normal loss था? 20 केजी। क्या normal loss की वैल्यू आती है? Answer is no. Normal loss की देयर इज नो वैल्यू, कोई भी वैल्यू नहीं दिखाते, इसका बर्डन ही पास हो जाएगा कंज्यूमर के पास। सर कैसे पास होगा? देखो जी, पास ऐसे होगा कि कॉस्ट तो बढ़ जाएगी लेकिन क्वांटिटी रिड्यूस हो जाएगी, तो automatically cost per unit will increase, तो आगे जाकर नेक्स्ट पीरियड में जाकर इसका बर्डन पास ऑन हो जाएगा टू द कंज्यूमर। तो इसको आपको वैसे मैंने लिख के दिखा दिया, आपको लिखना नहीं है ये चीज, ये नोट नहीं करनी आपको। And last is your by consignment stock. Consignment stock कितना बचा था? 880 केजीज। इसके लिए भी वैल्यूएशन आपको करनी पड़ेगी थ्रू वर्किंग नोट। ठीक है जी, आइए जी वर्किंग नोट बनाते हैं। Working note 1, valuation of abnormal loss. Abnormal loss कितने केजीज का था? Abnormal loss था आपका 100 केजी का। सबसे पहले बताइए परचेज कॉस्ट, परचेज कॉस्ट कितनी सर? 100 इंटू 50, 5000, प्लस करोगे आप इसमें expenses of consignor, expenses of consignor, consignor के खर्चे कितने थे? कंसाइनर के टोटल खर्चे 40,000, और 40,000 कितने पे थे? 4,000 पे थे, तो हजार, तो, अ, 100 पे कितने होंगे?
चालीस हजार अगर चार हजार पे थे तो सौ पे कितने होंगे? ये होंगे आपके हजार। और याद रखना Abnormal loss कहां तक होता है जी? At the place of incidence. Transit में हो गया तो कंसाइनर के कोई भी खर्चे नहीं, तो ये छह हजार रुपए आ जाएगी आपकी वैल्यू ऑफ Abnormal loss. कितना? छह हजार। तो ऊपर डालो छह हजार। वैल्यू ऑफ Abnormal loss में कितना आएगा? Six thousand. Okay, consignment stock की वैल्यू करते हैं, consignment stock की वैल्यूएशन करते हैं। बड़ा ध्यान से समझना, मजेदार सी चीज, बड़े ध्यान से। Value of consignment stock, stock में कितना गुड्स पड़े हैं? एट एटी केजीज पड़ा है, एट एटी केजीज रखा हुआ है। तो वैल्यू ऑफ consignment stock, सबसे पहले परचेज कॉस्ट, परचेज कॉस्ट कितनी सर? पचास रुपए थी, तो एट एटी इंटू पचास इंटू पचास, forty four thousand plus proportionate expense of consignor, ठीक है जी, कंसाइनर के खर्चे, कंसाइनर के थे चालीस हजार रुपए के खर्चे ऑन चार हजार, तो एट एटी पे कितने होंगे बताइए जी? चालीस हजार अगर चार हजार पर हैं तो एट एटी पर कितने होंगे? This will be eighty eight hundred, आठ हजार आठ सौ। ऐड कर दोगे, ऐड कर दोगे proportionate expenses, basically direct expenses, direct expense, proportionate direct expense of consignee, proportionate direct expense of consignee. Consignee के खर्चे बताओ सर, कंसाइनी के जो डायरेक्ट एक्सपेंस था वो था सिर्फ ड्यूटी था वन फोर थ्री टू जीरो की, लेकिन ये कितने गुड्स पे थी? ये उतने ही गुड्स पे होगी जितने कंसाइनी ने रिसीव करे। कंसाइनी ने रिसीव करे थे thirty nine hundred KG only. Consignee ने कितना रिसीव किया था? थर्टी नाइन हंड्रेड केजी, क्योंकि उसके गोडाउन में तो थर्टी नाइन हंड्रेड केजी ही पहुंचे थे। और हमें निकालना है आठ सौ अस्सी पे, हमें निकालना है आठ सौ अस्सी पे। अब बताओ कितना आएगा? यह आएगा आपका one four three two zero divided by thirty nine hundred into eight eighty, ये आपका लगभग आ जाएगा three two three one, three two three one, three two three one. तो अब बताइए क्या वैल्यू होगी? ये आएगी आपकी forty four thousand plus eighty eight hundred plus three two three one, five six zero three one, five six zero three one. This will be your value of stock. बात समझ में आई? तो मजे की बात आपको क्या देखनी है, आपको ध्यान रखना है ये वाला पॉइंट, आपको ध्यान रखना है क्या, ये वाला पॉइंट, दिस पॉइंट, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि ये कैसे निकला। Proportionate direct expenses of consignee, consignee के लिए आपको यहां पर कितना लेना है, थर्टी नाइन हंड्रेड। थर्टी नाइन हंड्रेड क्यों लिया, ये मैंने थर्टी नाइन हंड्रेड इसलिए लिया, ये, ये थर्टी नाइन हंड्रेड इसलिए आया क्योंकि हमें देखना पड़ेगा कि कंसाइनी ने कितने गुड्स को रिसीव किया है, जितने जितने रिसीव करेगा उन्हीं पे तो खर्चे इनकर करेगा वो। तो ये चीज मैंने यहां पर ले ली, ठीक है। तो आई होप ये वैल्यूएशन आपको समझ में आई होगी। यही एक हमारा आखिरी कॉन्सेप्ट था और यही बच्चे सबसे ज्यादा गलती भी करते हैं, लेकिन अब मुझे लगता नहीं कि आप लोग गलती करोगे क्योंकि मैंने इसको बहुत सिंप्लीफाई तरीके से समझा दिया। कितना था, five six zero three one, five six zero three one, I think यही था, फाइव सिक्स जीरो थ्री वन, ठीक है। तो ये हमारे पास सारी वैल्यू आ गई। अब आप प्रॉफिट और लॉस निकाल सकते हैं, बताइए प्रॉफिट और लॉस कैसे निकलेगा। टू फोर्टी प्लस छः हज़ार plus five six zero three one minus दो लाख minus forty minus one four three two zero minus चार हज़ार माइनस ये आ जाएगा three one seven double one to P N L account three one seven double one, ठीक है जी। This is your consignment profit. Consignee के अकाउंट में बताओ, कंसाइनी के अकाउंट में तो सर कोई दिक्कत है ही होती ही नहीं है। कंसाइनी के अकाउंट में आएगा एक तो सेल, consignment कितने के सेल करी उसने, उसने टू फोर्टी की सेल करी और इसमें से वो अपने खर्चे काट लेगा बाय consignment. क्या क्या खर्चे काटेगा, एक तो वो ड्यूटी जो उसने पे करी थी, ड्यूटी, ड्यूटी कितनी थी वन फोर थ्री टू जीरो, एक तो ये काटेगा, एक सेलिंग एक्सपेंस काटेगा चार हजार के, एक वो कमीशन काटेगा बारह हजार की, और बाकी बैलेंस क्या कर देगा जी, रेमिट कर देगा या क्लोजिंग बैलेंस भी आप रख सकते हो। बैलेंस सीडी बोल देते हैं, बैलेंस सीडी रख लेते हैं। कितना आता है, two forty minus one four three two zero minus two zero nine six eight zero, two zero nine six eight zero. Goods sent to consignment account बनाओ, बताइए goods sent to consignment account लिखेंगे क्या सर, गुड्स आएंगे कहां से, ट्रेडिंग अकाउंट से, या परचेज भी लिख सकते हो, टू ट्रेडिंग ऑब्लिक परचेज। अब इसमें आईपी का चक्कर नहीं था तो 2 लाख, और ये गुड्स जाएंगे कहां पर, बाय consignment, 2 लाख। ठीक है जी, बताइए। तो ये आपका एक एग्जाम्पल था, कंसेप्ट था हमारा Valuation of loss का, कि लॉस का treatment किस तरीके से करना है। ठीक है जी, लॉस की वैल्यूएशन किस तरीके से करनी है और लॉस के साथ साथ हमें स्टॉक की वैल्यूएशन किस तरीके से करके चलनी है। तो ये आपका एक कंसेप्ट है। हाँ जी बताइए, समझ में आता है जी? हाँ जी, चलिए फिर अब हम आगे बढ़ते हैं अपने बुक्स के क्वेश्चन की तरफ। आइए।